अगर केवल पहलवान होना ही देशभक्ति की निशानी है तो पहलवान तो सुशील कुमार भी था। अगर सिर्फ ओलंपियन होना ही असली देशभक्त होना है तो सुशील कुमार तो दो बार का ओलंपियन था। अगर केवल ओलंपिक में मेडल जीतना ही देश का नाम रोशन करना है तो सुशील कुमार ने तो दो ओलंपिक मेडल जीते थे। लेकिन उसके बाद सुशील कुमार ने क्या किया? उसके बाद सुशील कुमार को उससे पंद्रह साल छोटे एक पहलवान सागर धनखड़ की हत्या के आरोप में गिरफ्तार किया गया। जब तक सुशील कुमार एक अच्छा पहलवान था, तब तक उसे देश ने सर आंखों पर बैठाया, लेकिन जब उस पर कातिल होने का आरोप लगा तो देश ने उसे अपनी नजरों से उतार भी दिया। अपनी सफलता और सीनियरिटी के गुरूर में जब सुशील कुमार ने कानून को ठेंगा दिखाना चाहा तो देश की पुलिस ने उसे सलाखों के पीछे भी पहुंचा दिया। अगर केवल पहलवानी की बात करें तो सुशील कुमार आज के प्रदर्शनकारियों बजरंग पूनिया, साक्षी मलिक और vinesh phogat से कहीं आगे था। ये आज के पहलवान राजनीतिक दलों के एजेंडे के तहत फेक ट्वीट करने में जरा भी शर्म नहीं करते। ये मेडल जीतने वाली पहलवान साक्षी मलिक 2019 की फोटो को 2023 की बता देती है, सिर्फ इसलिए क्योंकि एक पॉलिटिकल पार्टी का नेता ऐसा कर रहा है। सुशील कुमार क्रिमिनल हो सकता है, लेकिन वो पॉलिटिक्स के खेल में फंसकर फेक ट्वीट से झूठ और नफरत नहीं फैलाता था। सुशील कुमार को पहलवानी कोई विरासत में नहीं मिली थी, उसके पिता कोई पहलवान नहीं थे, जबकि बजरंग हो, साक्षी हो या vinesh phogat हो, सबका फैमिली बैकग्राउंड पहलवानी का रहा है। सुशील ने कुश्ती की विरासत के बिना ही कुश्ती की दुनिया में अपना नाम बनाया था, इसीलिए उसकी सफलता और बड़ी कही जा सकती है। जब सुशील ने 2008 में बीजिंग में पहला ओलंपिक मेडल जीता था तो उन्होंने कुश्ती में ओलंपिक मेडल का भारत का छप्पन साल का सूखा खत्म किया था। सुशील से पहले पहलवानी में केडी जाधव को उन्नीस सौ बावन में ब्रॉन्ज मेडल मिला था। उसके बाद सुशील ने 2012 में लंदन ओलंपिक में भारत के लिए सिल्वर मेडल भी जीता। सुशील ने ओलंपिक में मेडल जीतने का जो सिलसिला शुरू किया वो आगे भी जारी रहा। सुशील के इसी योगदान के लिए भारत सरकार ने उसे 2005 में अर्जुन अवार्ड, 2009 में राजीव गांधी खेल रत्न और 2011 में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया।
जो पहलवान आज नेशनल टूर्नामेंट में खेलने से इनकार करके सीधे ओलंपिक में भेजे जाने की मांग कर रहे हैं, कुछ वैसा ही सुशील कुमार ने 2016 के ओलंपिक में किया था। 2016 में 33 साल के सुशील कुमार के बदले रियो ओलंपिक में 27 साल के नरसिंह यादव को भेजे जाने का फैसला किया गया था, लेकिन उसके बाद न जाने किसकी साजिश हुई, किसने साजिश की कि नरसिंह यादव डोप टेस्ट में फेल हो गया और ओलंपिक नहीं जा पाया। उस समय नरसिंह यादव ने आरोप लगाया था कि किसी ने उसके खाने में प्रतिबंधित दवा मिलाई थी। यादव का मानना था कि उन्हें षड्यंत्र का शिकार बनाया गया था। नरसिंह यादव ने दलील दी थी कि रियो ओलंपिक से पहले वो 8 किलो वजन कम करने वाले थे, जबकि जिस दवा मिथेन डाइनोन के सेवन का दोषी उन्हें पाया गया था, दरअसल वो मसल्स बनाने के काम आती है। नरसिंह का तर्क था कि वो खुद वजन बढ़ाने वाली दवा क्यों लेंगे। नरसिंह की इस दलील के बाद 2016 में ही नाडा यानी नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी ने उन्हें बेकसूर करार दिया था, लेकिन वाडा यानी वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी की अपील पर कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन ने नरसिंह यादव पर 4 साल का बैन लगा दिया था और वो रियो ओलंपिक में हिस्सा नहीं ले पाए थे। उस समय ये आरोप लगाए गए थे कि शायद नरसिंह यादव के खाने में दवा मिलाने के पीछे सुशील कुमार का हाथ हो सकता है, क्योंकि वो खुद नरसिंह के बदले रियो ओलंपिक में जाना चाहता था। हालांकि ये आरोप कभी साबित नहीं हो पाए, लेकिन शायद यहीं से सुशील कुमार के एक हीरो से विलन के रूप में बदलने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी थी। मई 2021 में सुशील और उसके साथियों ने पहलवान सागर धनखड़ को दिल्ली के छत्रसाल स्टेडियम में डंडों से बुरी तरह पीटा था। जब पहलवान सागर धनखड़ की अस्पताल में मौत हुई तो भी यही कहा गया कि सुशील कुमार से सागर की बढ़ती लोकप्रियता देखी नहीं जा रही थी। सागर के परिवार वालों ने आरोप लगाया था कि सागर को पहलवानी में आगे बढ़ता देखकर सुशील खुश नहीं था। छत्रसाल स्टेडियम में सुशील की सत्ता को सागर से चुनौती मिल रही थी। ज्यादातर बच्चे सागर को गुरु मानने लगे थे और सागर के पैर छूने वाले भी सुशील से ज्यादा थे। यही सब सुशील को हजम नहीं हो रहा था, इसीलिए उसने सागर को मार डाला। हालांकि इसमें एक एंगल मकान के किराए का भी था, लेकिन शायद वो इतना बड़ा नहीं था, क्योंकि किराए के लिए कोई किसी की जान नहीं ले लेता। तो ये था सुशील का सफर एक ओलंपिक मेडल विजेता से हत्यारे तक का।
कैसे स्वार्थ, अहम और अपने दबदबे के लिए सुशील देश के दुलारे पहलवान से एक कातिल गुंडा बन गया। सुशील ने साबित किया कि वो नए पहलवानों की सक्सेस से जलता था और किसी न किसी तरह उन्हें बर्बाद करने की कोशिश करता था। इससे यह भी साबित होता है कि इंसान वक्त के साथ बदल भी सकता है। इंसान अपनी जरूरत, अपने लालच और पैसों के लिए देशभक्त से देशद्रोही बन सकता है और इंसान की कद्र उसके इतिहास से ही नहीं बल्कि उसके वर्तमान से भी होती है। सुशील कुमार को पुलिस ये सोचकर छोड़ नहीं सकती है कि उसने भारत के लिए दो ओलंपिक मेडल जीते थे। जब उसने मेडल जीते थे तो उसी हिसाब से देश ने उसे दिल खोलकर प्यार भी दिया, लेकिन उसके बाद के उसके कारनामे उसके इतिहास की वजह से इग्नोर नहीं किए जा सकते। यही बात आज के प्रोटेस्टर पहलवानों के बारे में भी कही जा सकती है कि जब उन्होंने देश के लिए मेडल जीते तब देश ने उन्हें सिर आंखों पर बैठाया, लेकिन अब अगर वो आंदोलन की आड़ में राजनीति करते हैं या किसी के राजनीतिक मोहरे बनते हैं या नई संसद के उद्घाटन कार्यक्रम को बर्बाद करने की कोशिश करते हैं तो उनके खिलाफ भी राजनीतिक खेला होने से रोका नहीं जा सकता।